दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपकी अपनी YouTube channel Krishna fantasy में। एंड आज हम बात करेंगे Kuwait T ten league match के बारे में, जो कि यहाँ से खेला जाएगा JK super eleven versus NCMI के बीच। दोस्तों ये मैच आपके इन्वेस्टमेंट के लिए काफ़ी अच्छा होने वाला है, क्योंकि इस मैच में कुछ ऐसे ट्रंप प्लेयर है जिनका सिलेक्शन जो है वो ना के बराबर है और वही प्लेयर आपको इस मैच में आसानी से विन करवा देंगे। कौन से वो प्लेयर होने वाले हैं, साथ ही साथ में कौन सा बैट्समैन का बैटिंग करेगा, कौन सा बॉलर का बॉलिंग करेगा, सारा मैं आपको इस वीडियो में डिटेल के साथ बताऊँगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। दोस्तों अगर बात करें हमारे टेलीग्राम चैनल के बारे में, हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है Krishna Fantasy, आप देख सकते हो। दोस्तों इस मैच की जो फाइनल टीम है वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, तो आप सभी भाई टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो जल्दी से आइए लिंक पे क्लिक करिए और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे ही मिलेगी। अगर मैं आपको रिसेंट मैचेस का रिजल्ट भी बताऊँ तो आप देख सकते हो लगातार हमने हर मैचेस में यहाँ पे क्लीन स्वीप ही करा है, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ टेलीग्राम से जुड़ना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। दोस्तों दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे मुझे बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री मिली हुई है small league head to head में, दस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री मिली हुई है small league head to head में। भाई ये फ्री एंट्री आपको भी मिल सकती है, कैसे मिलेगी तो सिंपली आपको कुछ नहीं करना। आप में से काफ़ी भाइयों को पता होगा कि अगर आप MyFab11 ऐप को फर्स्ट टाइम डाउनलोड करके रजिस्टर करते हो तो MyFab11 आपको बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री देता है small league head to head में। तो बस आपको MyFab11 ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लेना है। डाउनलोड करने का लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो जल्दी से जाइए लिंक पर क्लिक करिए और MyFab11 ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लीजिए। अगर आप लॉस में चल रहे हो तो फ्री में बीस हज़ार विन करके और भी ज़्यादा प्रॉफिट कर सकते हो, और अगर आप बीस हज़ार विन करके अपना पूरा लॉस भी कवर कर सकते हो। लेकिन सबसे पहले आपको करना क्या है, MyFab11 ऐप को फर्स्ट टाइम डाउनलोड करके रजिस्टर कर लेना है। लिंक मैंने आपको बता ही दिया है, इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। जल्दी से जाइए लिंक पे क्लिक करिए और MyFab11 ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लीजिए। दोस्तों अगर बात करें इस मैच के लिए हमारी फैंटेसी की टीम की, तो उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, जो भी भाई नए हमारे यूट्यूब चैनल पे पहली बार आए तो यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों आपको पता है हर वीडियो में मैं आपको हर प्लेयर के बारे में डिटेल के साथ एक एक, एक चीज़ बताता हूँ, तो जितने भी भाई नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि यार मुझे भी अच्छा लगेगा, सपोर्ट मिलेगा, मोटिवेशन मिलेगा। तो उम्मीद करता हूँ अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। बात करें अगर दोस्तों हमारी फैंटेसी टीम की, तो सबसे पहले आपके पास आसिफ महमूद का ऑप्शन है, ओपन करेंगे प्लस विकेट कीपर है। रीसेंट के बारे में बात करूँ तो तेईस रन इन्होंने करे, उससे पहले अगर मैं बात करूँ पैंतालीस रन इन्होंने करे, फिर इन्होंने थर्टी सेवन करे और सेवेंटी सिक्स रन करे, तो काफ़ी अच्छा इनका परफॉर्मेंस रहा है। फिलहाल मैं इनको अपनी टीम में ले रहा हूँ। मोहन के बारे में बात करें यार, थोड़ा सा नीचे बैटिंग ऑर्डर रह रहा है तो मैं इनको थोड़ा सा जो है स्किप करके ही चलेंगे, तो एक मेरे विकेट कीपर यहाँ से रहने वाले हैं।
बैटिंग में बात करें दीसू सेवियर आपके पास एक मस्त ऑप्शन होने वाले, ओपन करेंगे शानदार फॉर्म में। लास्ट में 43 करे, उससे पहले जीरो पे आउट हो गए, फिर इन्होंने 53 भी करे थे। इंपॉर्टेंट प्लेयर है दोस्तों, फिलहाल मैं इनको अपनी टीम में लेके चल रहा हूँ। वहीं अगर जी सिंह के बारे में बात करें, गुरविंदर सिंह नंबर चार पे बैटिंग प्लस बॉलिंग करते हैं। रिसेंट में अट्ठारह इन्होंने करे, उससे पहले अगर मैं बात करूँ पाँच रन करे, फिर इन्होंने पंद्रह रन करे और फिर अट्ठारह रन करे। लास्ट मिनट में दो विकेट इन्होंने निकाले थे दोस्तों, उससे पहले जीरो फिर जीरो और फिर जीरो, ऐसा इनका परफॉर्मेंस रहा है। बट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं क्योंकि बैटिंग बॉलिंग कर रही है, इसलिए मैं इनको लेके चल रहा हूँ। वहीं यहाँ से सतनाम सिंह आपको ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे। लास्ट मिनट के बारे में बात करूँ चौदह रन करे, उससे पहले नौ रन करे, फिर इन्होंने थर्टी वन करे और फिर पाँच रन करे। लास्ट पाँच में से दो मैचेस में बॉलिंग करी है, हालांकि विकेट एक ही मिले, बट एक ये ओपनर है तो टी टेन में बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, तो फिर मैं इनको लेके ही चल रहा हूँ। वहीं अगर यहाँ से किसी और के बारे में बात करें दोस्तों, देखिए आर हुसैन, यहाँ पे लास्ट मैच में इन्होंने बॉलिंग करी थी और बॉलिंग करवाते हुए दो विकेट निकाले थे, लेकिन देखिए बॉलिंग करवाते नहीं है। अब लास्ट मैच में इनकी टीम में काफ़ी चेंजेस हुए थे, अगर वही मुझे लगता है वैसे इस टीम में बहुत चेंजेस आपको दोबारा देखने को मिल सकते हैं। अगर चेंजेस नहीं होते तो फिर ये दोबारा बॉलिंग करवाएंगे और मैं इनको रखूँगा, तो इसलिए अभी मैं लेके चल रहा हूँ। लेकिन ध्यान रखना कोई भी मेरी ये वाली टीम मत लगा लेना, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिलेगी। अभी मैंने चार बैट्समैन रखे, अब मैं चेंजेस क्यों बता रहा हूँ क्योंकि देखिए यहाँ पे लास्ट मिनट में ना तो हुसैन खेले, अदनान खेले, तो ये जो है वापस कमबैक करेंगे इस मैच में, तो फिर हुसैन को मौका ही नहीं मिलेगा बॉलिंग वगैरह करवाने का। तो अगर ये खेलेंगे तो अपडेट टीम आपको कंफर्म टेलीग्राम पे मिलेगी, तो टेलीग्राम पे जुड़ जाना। लाइव चैट नीचे कमेंट बॉक्स में आपको लिंक दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। बात करें दोस्तों ऑलराउंडर में हुसैन लाल का आपके पास एक अच्छा ऑप्शन होने वाला है, जो कि आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे। नंबर पाँच पे रिसेंट के बारे में बात करूँ, ग्यारह रन इन्होंने करे, उससे पहले थर्टी एट करे, लास्ट मिनट में एक विकेट निकाले थे दोस्तों, उससे पहले तीन विकेट, तो इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। फिलहाल मैं इनको अपनी टीम में लेके चल रहा हूँ। वहीं यहाँ से मैंने आपको बता ही दिया, हुसैन और अदनान लास्ट मैच खेले नहीं थे, खेलेंगे तो हुसैन नंबर तीन खेलेंगे, अदनान ओपन करेंगे, दोनों को मैं अपनी टीम में ज़रूर लेके ही जाना है, फिर तो कोई कहने की ज़रूरत ही नहीं है, तो वो आपको टेलीग्राम पर पता चल जाएगा। लतीफ़ के बारे में अगर मैं बात करूँ दोस्तों, फिलहाल लतीफ़ जो है नंबर तीन आप लास्ट मैच खेले थे और पचास इन्होंने करा था और एक विकेट भी निकाला, उससे पहले दो विकेट, फिर इन्होंने दो विकेट निकाले, तो फिलहाल मैं इनको अपनी टीम में लेके चल रहा हूँ। वहीं अगर यहाँ से किसी और के बारे में बात करें, अनवर खान के बारे में, तो चाहो तो आप इनको रख सकते हो, थोड़ा सा ऐसा ही मुझे जो है परफॉर्मेंस लगता है। लास्ट मैच के बारे में बात करूँ, दो विकेट निकाले, उससे पहले जीरो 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 ऐसा परफॉर्मेंस रहा है। वहीं दोस्तों एम अली, क्योंकि लास्ट में बड़े प्ले नहीं खेले थे तो फिर ये इंपॉर्टेंट हो जाते, बैटिंग बॉलिंग करके देते। लास्ट मिनट में एक विकेट इन्होंने निकाला था और फिलहाल मैं इनको अपनी टीम में रख के चला हूँ एज ए ट्रम्प प्लेयर। इनका रिसेंट का रिकॉर्ड भी अच्छा है, तीन मेरे यहाँ से जो है ऑलराउंडर रहने वाले हैं। बॉलिंग में अगर मैं बात करूँ दोस्तों, बलविंदर सिंह आपके लिए एक मस्त ऑप्शन होने वाले हैं, जो कि आपको बैटिंग में भी बड़े हिट लगा के दे सकते हैं। और अगर मैं यहाँ से बात करूँ, लास्ट मिनट में इन्होंने सत्रह रन करे बैटिंग से, उससे पहले बाईस करे, लास्ट मिनट में एक विकेट भी निकाला था, उससे पहले जीरो फिर दो विकेट। फिलहाल मैं इनको अपनी टीम में रख के चल रहा हूँ। वहीं आयुब खान के बारे में अगर मैं बात करूँ, इनके बारे में कैसा इनका परफॉर्मेंस रहा है। तो लास्ट मैच के बारे में बात करूँ, इमरान ने एक विकेट निकाला, उससे पहले फिर एक विकेट, फिर दो विकेट, फिर जीरो विकेट, तो लगातार विकेट निकालते हुए आए, फिलहाल मैं लेके चल रहा हूँ। वहीं यहाँ से किसी और के बारे में बात करूँ, कोई खास ऑप्शन नहीं है। यहाँ से प्रासन आपके पास है, क्योंकि लास्ट मिनट में बड़े प्लेयर नहीं खेले तो फिर इनको जो है ओपन में भेज दिया गया। लास्ट मिनट में दस रन करे, दो विकेट भी निकाले, उससे पहले दो विकेट, फिर जीरो, फिर एक विकेट, फिलहाल मैं लेके चल रहा हूँ। तीन मेरे बॉलर रहने वाले। कैप्टन वाइस कैप्टन के बारे में बात करें दोस्तों तो देखिए फिलहाल के लिए यहाँ से जेवियर आपके पास एक अच्छा ऑप्शन है, जी सिंह को आप कर सकते हो और यहाँ से लतीफ़ को कर सकते हो। फिलहाल अगर मैं बात करूँ तो दोस्तों यहाँ से कैप्टन जेवियर को लेके चल रहा हूँ, वाइस कैप्टन लतीफ़ को लेके चल रहा हूँ। टीम के प्रीव्यू के बारे में बात करें, फिलहाल ही हमारी टीम का प्रीव्यू आप देख सकते हैं। आप इस टीम के साथ अपना कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हैं। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। जल्दी से आइए, लिंक पे क्लिक करिए और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। लिंक आपको वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो जल्दी से आइए, लिंक पे क्लिक करिए और टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं आप। दोस्तों अगर आपको फ्री में बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री चाहिए, दस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री चाहिए स्मॉल लीग हेड टू हेड में, तो आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। आप में से काफ़ी भाइयों को पता होगा कि अगर आप MyFab11 ऐप को फर्स्ट टाइम डाउनलोड करके रजिस्टर करते हो तो MyFab11 आपको बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री देता है स्मॉल लीग हेड टू हेड में। तो बस आपको MyFab11 ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लेना है। डाउनलोड करने का लिंक इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो जल्दी से आइए, लिंक पे क्लिक करिए और MyFab11 ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लीजिए। अगर आप लॉस में चल रहे हो तो फ्री में बीस हज़ार विन करके अपना पूरा लॉस कवर कर सकते हो। अगर आप ऑलरेडी प्रॉफिट में हो तो फ्री में बीस हज़ार विन करके और भी ज़्यादा प्रॉफिट बना सकते हो। लेकिन सबसे पहले आपको करना क्या है, MyFab11 ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लेना है। लिंक मैंने बता ही दिया है, इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। जल्दी से आइए, लिंक पे क्लिक करिए और MyFab11 ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लीजिए। चलिए दोस्तों मिलते हैं मैच टाइम टेलीग्राम चैनल पर। टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा और मैच टाइम एक्टिव रहिएगा।